तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो आज हम झटपट से बनाएंगे Bournvita Milkshake. तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, मैंने बॉइल्ड करके शुगर के साथ ये करके रखा था मिल्क, और ये मैंने कुछ वेटेड ग्लास ले लिया है, थोड़ा भिगो के रखा है। ये आइसक्रीम वनीला फ्लेवर, मैंने कुछ आइस क्यूब्स लिए हैं, और ये बॉर्नवीटा का एक पैकेट है, और ये मेल्टेड जो है डेयरी मिल्क ले लिया है मैंने, देख सकते हो आप, ये मेल्टेड डेयरी मिल्क है ताकि इसको हम गार्निशिंग में हेल्प कर सकें, और ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। आपको पता है डेयरी मिल्क सबका फेवरेट है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो वेट ग्लास है ना, मैंने आपको कहा था थोड़ा देर भिगो के आपको रख देना है इसको फ्रीज़र के अंदर, थोड़ा वाटर के साथ ऐड करके। तो ये क्या करेंगे हम, बॉर्नवीटा का जो पाउडर है उसको हम पूरे ग्लास को डेकोरेट करेंगे, ताकि जब हम ये शेक बनाएंगे उस ग्लास में ऐड करेंगे तब इसका जो टेक्सचर है एक बहुत ही बढ़िया सा दिखेगा। देख सकते हो आप कितना प्यारा लग रहा है ये। तो इसका डिज़ाइन बहुत ही अच्छा दिखेगा। जो टेक्सचर है, मिल्क इसके अंदर जब जाएगा शेक, तो उसका जो कलर है वो थोड़ा उसको छोड़ेगा और ये कलर उभर कर आएगा। तो अभी हम क्या लेंगे, मिक्सी में ये मिल्क ऐड कर दिया है मैंने, आप देख सकते हो। और अभी मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ ये बॉर्नवीटा पाउडर, और ही साथ साथ मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ आइस क्यूब्स, ताकि ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। आपको पता है कोल्ड कोल्ड ड्रिंक। अभी मैं क्या करूँगी, इसे ढक कर अच्छे से इसको मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड करके ऐसा कुछ झाग सा आएगा तो वो हमें बहुत हेल्पफुल आएगा, वो हम लास्ट में गार्निशिंग के लिए रखेंगे। तो अभी मैं क्या कर रही हूँ, इसका जो झाग था थोड़ा वो मैं लेकर इसके ऊपर थोड़ा डेकोरेट करूँगी। और साथ ही साथ मैंने आपको जैसे कि कहा था मिल्क ले लेना है थोड़ा सा आइस के लिए। तो ये जो आइसक्रीम दिख रहा है आपको वनीला फ्लेवर का, ये मैं कुछ ऐड करूँगी। पहले तो फिर मैंने इसमें ऐड किया है बॉर्नवीटा का थोड़ा पाउडर शेक करने के लिए। अभी आइसक्रीम ले लिया है मैंने, अभी मैं इसमें ऐड करूँगी आइसक्रीम गार्निशिंग के लिए, और इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है, आइसक्रीम सबका फेवरेट है। अभी गार्निशिंग के लिए ले लिया मैंने जो मेल्टेड डेयरी मिल्क था, वो इजीली शॉप में अवेलेबल होगा, सब कुछ आपको इजीली भी मिल जाएगा। और ये देख सकते हैं कितना अच्छा इसका फ्लेवर लग रहा है। आपको कैसा लगा ये मेरा रेसिपी, ये जो डेजर्ट था मिल्क शेक का, छोटे के साथ बड़े भी एंजॉय कर सकते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए bye bye friends, take care and love you all.